Hello friends, मैं S K Saini M A I C group एक बार और आपका स्वागत है। और आज हम लोग पढ़ेंगे भूमि बन्धक या विकास bank, land mortgage of development bank. ये इससे पहले हम इसके बारे में जानने से पहले एक रॉयल कृषि आयोग का एक परिभाषा हम आपको बता दें। रॉयल कृषि आयोग के द्वारा भारतीय किसानों पे एक परिभाषा इस आयोग ने दी कि भारतीय किसान ऋणों के तले जन्म लेता है, ऋणों का बोझ ढोते ढोते ऋणों के तले दब करके मर जाता है, कभी ऋण समाप्त नहीं होता। हाँ, रॉयल कृषि आयोग यानी जो भारतीय किसान है वो ऋणों के तले जन्म लेता है और ऋणों का बोझ ढोते ढोते और ऋणों के ही तले दब करके वो मर जाता है, लेकिन कभी भी भारतीय किसान का ऋण समाप्त नहीं होता है। उसी के संदर्भ में हम आज पढ़ने वाले हैं कि भारत में भूमि बन्धक या विकास बैंक की आवश्यकता क्यों पड़ी। सबसे पहले हम पढ़ जानने का प्रयास करेंगे कि भूमि बन्धक या भूमि विकास बैंक की आवश्यकता क्यों पड़ी। तो सबसे पहले ये जानने का प्रयास करते हैं कि भारत में सहकारी साख समितियों भारत में सहकारी साख समितियों सहकारी साख समितियों एवं महाजनों, देसी बैंकरों के द्वारा किसानों को, किसको, किसानों को केवल अल्पकालीन एवं मध्यकालीन ही ऋण प्राप्त होते थे। अल्पकालीन एवं दीर्घकालीन नहीं, मध्यकालीन मध्यकालीन ऋण ही प्रदान होते थे। कहने का मतलब यह है कि भारत में भूमि बन्धक या विकास बैंक की आवश्यकता क्यों पड़ी, इसको जानने का हम प्रयास करते हैं। यानी भारत में सहकारी साख समितियों के भी द्वारा किसान अपनी कृषि से संबंधित आवश्यकता को पूरा करने के लिए ऋण प्रदान ऋण लेने का काम करता था। साख समितियां नहीं थी तो इसके पहले देसी बैंकर्स के रूप में महाजन, सेठ, साहूकार आदि से यह ऋण लेने का काम करते थे। कौन? किसान। यानी किसान समितियों से और महाजन से महाजन से यह ऋण लेने का काम करते थे। तो समितियां और महाजन किसानों को अल्पकालीन एवं मध्यकालीन ही ऋण प्रदान कर पाते थे। दीर्घकालीन, ये दोनों समितियां इस किसान के लिए दीर्घकालीन ऋण प्रदान नहीं करता था। यानी किसानों को लॉन्ग पीरियड के लिए फाइनेंस न तो सहकारी समिति के द्वारा होता था, न देसी बैंकर्स, महाजन, साहूकार आदि के द्वारा होता था।
जिससे किसान अपनी दीर्घकालीन योजनाएं बनाने में असफल होता था। कुछ ऐसे लंबे जो काम करने के लिए, बड़े कृषि यंत्र खरीदने के लिए या भूमि सुधार करने के लिए या बागवानी के लिए या किसी का लिया हुआ कर्ज वापस करने के लिए ये भारत किसान जो है बहुत परेशान हुआ करता था, क्योंकि इन्हें लॉन्ग पीरियड के लिए फाइनेंस नहीं मिल पाते थे। इनके पास उतने पैसे ही नहीं थे, पूंजी ही नहीं होते थे कि भूमि विकास बैंक नहीं, ये सहकारी साख समिति और महाजन किसानों को ऋण दे सके। लेकिन एक चीज और है, कमर्शियल बैंक एवं सहकारी बैंक, सी बी यानी कमर्शियल बैंक एवं सहकारी बैंक भी किसानों को भी किसानों को अल्पकालीन एवं मध्यकालीन ही ऋण उपलब्ध कराते थे। हमने कहा कमर्शियल बैंक जिसको व्यापारिक बैंक कहते हैं, ज्वाइंट स्टॉक संयुक्त स्कंध वाली बैंक कहते हैं, या सहकारी बैंक, दोनों बैंक भी अल्पकालीन एवं मध्यकालीन ही ऋण प्रदान करते थे। किसको? किसानों को अल्पकालीन एवं मध्यकालीन ऋण ही प्रदान करते थे। इनके भी पास इतना समय नहीं था कि इन्हें लॉन्ग पीरियड के लिए फाइनेंस प्राप्त करें। क्यों? क्योंकि कमर्शियल बैंक के पास सेविंग अकाउंट के थ्रू जो अल्प जमा ही स्वीकार किया जाता है। जैसे मान लीजिए कमर्शियल बैंक है और यहाँ पे आम नागरिक है, तो ज़्यादातर ये अपने पैसे सेविंग अकाउंट यानी सेविंग अकाउंट के माध्यम से ही इन दोनों संस्थाओं में रखने का काम करता है। कमर्शियल बैंक या सहकारी बैंक में जो जनता होता है सेविंग अकाउंट के थ्रू ही पैसे इन संस्थाओं में रखता है। तो सेविंग अकाउंट का रूल है कि ज़रूरतमंद व्यक्तियों को जब भी ज़रूरत अपने पैसे की पड़े तो सेविंग अकाउंट का जो धनराशि है वो निकाल करके उसका प्रयोग कर सकता है। तो बैंक ये हमेशा डरा हुआ होता है कि अगर इस सेविंग अकाउंट की जमा धनराशि को हम लॉन्ग पीरियड में अगर इसको तब्दील कर दें, यानी लॉन्ग पीरियड के लिए फाइनेंस कर दें, तो ये अगर अचानक हमारे पास मांगने चले आए तो हम रिटर्न कैसे कर पाएंगे। यानी कमर्शियल बैंक इनकी सेविंग अकाउंट को लॉन्ग पीरियड में इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहेगा, क्योंकि इनको जब ज़रूरत होगा मांगेंगे तो ये इनको नहीं दे पाएगा, तो जनता में एक जनविश्वास का अभाव उत्पन्न होगा और बैंक बैंकिंग संकट का शिकार हो जाएगा और बैंक फेल हो जाएगा। इसीलिए कमर्शियल बैंक या सहकारी बैंक लॉन्ग पीरियड के लिए फाइनेंस नहीं करते हैं। इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि इनके पास लॉन्ग पीरियड के लिए कोई जमा नहीं करता है। अगर लॉन्ग पीरियड के लिए जमा इनके पास होगा तो वही पैसा लॉन्ग पीरियड के लिए किसानों को भी दिया जा सकता है, अन्य ज़रूरतमंद व्यक्तियों को भी दिया जा सकता है। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि कहने का मतलब यह है कि ये जो सहकारी समिति हो या देसी बैंकर्स हो या महाजन हो, किसानों को अल्पकालीन और मध्यकालीन ही ऋण उपलब्ध करा पाते हैं। या कमर्शियल बैंक हो या सहकारी बैंक हो, ये भी अल्पकालीन मध्यकालीन ही ऋण उपलब्ध करा पाते हैं, क्योंकि इनके पास जमाएं ही अल्पकाल होती है। ऐसी स्थिति में ऐसी स्थिति में देश में ऐसी स्थिति में अपने भारत में एक ऐसे बैंक की अनुभव की गई, ऐसे बैंक का अनुभव किया गया जो भारत में रहने वाले किसान हो, किसानों को दीर्घकालीन ऋण उपलब्ध कराया जाए और ब्याज दर भी कम हो, यानी रेट ऑफ इंटरेस्ट भी कम हो और इनको लॉन्ग पीरियड के लिए फाइनेंस भी उपलब्ध कराया जाए। तो इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए भारत में भूमि बन्धक या भूमि विकास बैंक की स्थापना हुई। भूमि बन्धक को ही भूमि विकास बैंक के नाम से हम जानते हैं, इसलिए क्योंकि वह भूमि को बंधक बना करके ही वो किसानों को ऋण उपलब्ध कराता है, इसीलिए उसे हम भूमि बन्धक या भूमि विकास बैंक के नाम से जानते हैं। दोनों नाम है, उसको भूमि विकास बैंक भी कहते हैं और पहले पहले भूमि बन्धक बैंक था और भूमि विकास बैंक हो गया है। तो इस तरह से हमने देखा कि अन्य बैंकों के माध्यम से लॉन्ग पीरियड फाइनेंस किसानों को उपलब्ध न हो पाने के कारण एक ऐसे बैंक का अनुभव किया गया जो इस भारतीय किसानों को दीर्घकालीन लॉन्ग पीरियड के लिए फाइनेंस उपलब्ध करा सके। इसी को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने भूमि बन्धक बैंक की स्थापना की और इसे बाद में भूमि विकास, वर्तमान में भूमि विकास बैंक के भी नाम से जाना जाता है और वर्तमान में सहकारी कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक के भी नाम से जाना जाता है। इसे सहकारी कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक के नाम से जाना जाता है। सहकारी कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक के नाम से भी जाना जाता है, यानी cooperative agriculture and rural development bank के भी नाम से जाना जाता है इसे वर्तमान में। तो इस तरह से हमने देखा भूमि बन्धक बैंक की भारत में क्यों उसकी आवश्यकता महसूस की गई और वह किस काम के लिए उसकी स्थापना किया गया। अब जानने का हम प्रयास करते हैं कि भूमि विकास बैंक का अर्थ क्या होता है। भूमि विकास बैंक का अर्थ क्या होता है, ये क्या होता है जान ही गए होंगे आप कैलकुलेशन। यानी भूमि विकास एक ऐसी संस्था है, भूमि विकास बैंक एक ऐसी संस्था है जो किसानों को उनकी भूमि को बंधक रख करके, यानी भूमि विकास बैंक एक ऐसी संस्था है, भूमि विकास बैंक एक ऐसी संस्था है जो किसानों को जो किसानों को उनकी जमीन को बंधक रख करके बंधक रख करके इनको दीर्घकालीन दीर्घकालीन ऋण उपलब्ध कराता है, उसी को भूमि विकास बैंक या भूमि बन्धक बैंक कहते हैं या जाना जाता है। आप समझ में आ गया होगा भूमि बैंक भूमि विकास बैंक का अर्थ क्या होता है। भूमि विकास बैंक एक ऐसी संस्था है जो किसानों के भूमि को बंधक रख करके, गिरवी रख करके, इसी के बेस पे किसान को दीर्घकालीन ऋण उपलब्ध कराता है, उसी को हम भूमि विकास बैंक कहते हैं, भूमि बन्धक बैंक कहते हैं। अब भूमि विकास बैंक के प्रकार हैं उद्देश्य के आधार पर और क्षेत्रीय संगठन के आधार पे, उद्देश्य के आधार पर और क्षेत्रीय संगठन के आधार पे। तो नेक्स्ट वीडियो में हम भूमि विकास बैंक के प्रकार को समझने का प्रयास करेंगे। तो आज आपने ये जाना कि दीर्घकालीन ऋण उपलब्ध कराने के उद्देश्य से भारत में भूमि बन्धक या भूमि विकास बैंक की स्थापना की गई, जो भारतीय किसान दीर्घकालीन ऋण प्रदान करके कृषि से संबंधित ट्रैक्टर, टाली, कंबाइन, ट्यूबवेल या मेड़बंदी या भूमि पे अगर कहीं से उधार लिए हैं उसके लिए ये लॉन्ग पीरियड दीर्घकालीन ऋण प्राप्त करता है और इसी के लिए भूमि बन्धक बैंक की स्थापना की गई है, जो भूमि को गिरवी रख करके किसानों को ऋण प्रदान करता है, उसी को भूमि बन्धक बैंक कहते हैं। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपको हम उसके प्रकार समझाने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।